है गाइज वल्कम टू ब्लॉग 3 आज है गंगोर तो सबको मेरे तरफ से हापी गंगोर आज बहुत कुछ होने वाला इस ब्लॉग में हम गंगोर की पूजा करेंगे फिर बहुत टेस्टी सा नास्ता करेंगे वह दिखाओंगे में क्या क्या है मेन्यू में और उसके बाद हम बनाएंगे खजला क्या क्या है तो पूजा हो गया डन हमारा गंगोर का और अब ममी बना रही है खजला जो एक पापड होता है और वो बहुत यमी होता है वह दिखता है चोटा साहिलिंग जासे आप तेल में डालो गया और वो एक दम बढ़ा हो जाता है जी मतलब घजब का होता है गजब कि अब इसका डो बना रही है डोनट जैसा बनेगा यह बिसिकली देखें ऐसा डोनट जैसा डो बनता है फिर उसको इसमें बॉइल किया जाता है ममी कितने मिनट बॉइल करते हैं उसको 15-20 मिन जाते हैं चातू से ममी क्या बढ़ाना चाहेंगे इसके बारे में कुछ की कैसे बनता है ममी कॉंटिटी इसमें एक लो चावल के आते में वीर्स की राम सोदा और 40 ग्राम नमक पड़ता है मिर्ची थोड़ी सी पड़ती अपने स्वाद में जीरा एक चमच थोड़ा सा और ऐसे करकी ममी सागू बना भी तो पड़ता है ना सागूत दाना एक किलो में 50 अच्छा तो आपको यह पापड बनाना बहुत पसंद है पसंद है खिलाना भी पसंद है खाना भी मैं बताहूं आपको फ्रेंग्स ममी को पापड बनाना बहुत पसंद है और ममी हमेशा ही बहुत पापड बनाती है और मुमी को सच में खिलाना बहुत जादा पसंद है तो चलिए अब मैं भी चलती हूँ थोड़ा मुमी का help करने के लिए और आप भी देखें ये खजला कैसे तयार हो रहा है जैसे ये 15-20 मिट बाइट पक जाएगा हम इसको निकालेंगे और इसका एक आटा वयार करेंगे करेंगे जाएगा तो अब मेरा तो आटा वला काम खतम हो गया है अब ममी सादा पापड बेल रही है जब पापड बेल जाएगा तो हमने उसको धूप में डाल देंगे और जब तक ममी पापड बेल तब तक मैं बहुआ को सुला लूँगी क्योंकि उसको भी बहुत लीट हो गया अब ममी के पापड बेल चुके थे मैं उसको जाके धूप में डाल दिये हैं हम धूप में उसको कम से कम जैसे अभी हमने डाला है उसे अराउंड बजे डाला है तो आज वो शाम तक रहेगा फिर उसको कल दो पहर तक रखना है धूप में उसको लेकर आ जाएंगे फिर सुपह में जाकर उसको डाल कर आ जाएंगे बहुत डेंजर टाइप की दूप पड़ी है यहां पर तो पापड जब बिल गया था नीचे में ममी ने पूरे पापड बे आपका काम हो गया है पापड के प्रती इसको सुखने में थोड़ा टाइम लगता है बट सुख करके जो आए का लास्ट प्रोड़क्ट वो बहुत ऑसम होगा मेरे पास बना हुआ रखा हुआ है खजला ममी ने एक हफते पहले ही एक बाद एक लॉट एक किलो खजला बनाया तो वो रखा हुआ है अभी फिलाल में आम का पन्ह पी रही हूं ममी ने बनाया है तो इससे लिए आपको ख़ड़िस लिए आपको कुछ-कुछ बात यह जान लेनी है जैसे कि आप जो चावल का आटा का यह बनाओगे मतलब डोनट्स जब बनाओगे मैंने आपको दिखाय पकाना है और डोनट्स को कम से कम 15-20 मिनट तक अच्छे से पकाना है वह जितना अच्छा पकेगा उतना ज्यादा अच्छा वह कढ़ाई में जब आप तलोगे तब फूलेगा थर्ड चीज आपको क्या करनी है जब आप डोनट्स को निकालोगे 15-20 मिनट के बाद उसको अच्छा पराइब करना जब तक अच्छा आपको तोड़नी है और फिर जाकर के पापड़ बिलना है तफ नहीं बोलूंगी और बहुत इजी भी नहीं बोलूंगे मेडियम है लेकिन बहुत जादा टेस्टी है यह अभी मैं आपको तल के दिखाने वाली हूं तो यह था मेरा आज का घंगोर व्लॉग बोल लिजए या खजला व्लॉग बोल लिजए चली आप भी अच्छे सा सेलिब्रेट कीजेगा अपना घंगोर और खजला बना के ट्राइ करेगा कैसा लागा मुझे बताईएगा कि अगर मुझे अपने व्लॉग में कुछ इन्ह करना है कुछ इंप्रूब्मेंट करना है वो भी मुझे बताईएगा आपके रिप्लाइ का आपके कमेंट का मुझे वेट रहेगा मिलती हूं मैं आपसे अपने नेक्स वीडियों तब तक के लिए टेक क्या बाब बाब अपसे अापफा मिलती मैं पताईएगा आपके की इन्ह erst kh Dri